TV industry का बहुत ही बड़ा नाम बन चुकी है hina khan. इस बात में कोई शक नहीं है कि उन्होंने अपने टैलेंट के बलबूते इतना नाम कमाया है कि आज उन्हें हर कोई बहुत ही अच्छे से पहचानता है। hina khan लगातार आगे बढ़ती चली गई और hina khan अपने नाम पर कुछ कंट्रोवर्सी भी खड़ी करती ही रही हैं। आज आप सभी के सामने हम लेकर आए हैं hina khan से जुड़ी कुछ दिलचस्प बातें जो कंट्रोवर्सी में उन्हें लेकर आई हैं। भाई, cannes film festival तो आप सभी को याद ही होगा। जी हाँ, ये बहुत ही बड़ा मौका था hina khan के लिए। यहाँ हर कोई उनकी तारीफ कर रहा था, चाहे टीवी इंडस्ट्री हो या फिर बॉलीवुड या फिर उनके फैन ही क्यों ना हो, तो वही उनके हेटर भी उन्हें इस बात से पसंद कर रहे थे। लेकिन फिल्म फेयर मैगजीन के एडिटर जितेश पिल्लई ने एक मजाक बना दिया और कह दिया कि hina khan इस तरह से फोटोशूट करवा रही हैं जैसे कि मुंबई के चांदीवली स्टूडियो में करवा रही हो। यहाँ उनके इस कमेंट को हर किसी ने पसंद नहीं किया। बॉलीवुड इंडस्ट्री हो या फिर हो टीवी इंडस्ट्री, हर कोई उन्हें मुंह तोड़ जवाब देता हुआ सामने आया। तो वहीं hina khan ने भी वक्त आते ही उन्हें इस बारे में समझा दिया और ये भी कह दिया कि शुक्रिया आपका कि आपने इस तरह के कमेंट को करके मेरे हौसले को और भी ऊंचा कर दिया है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे you dictionary app के मैजिक ट्रांसलेट फीचर के बारे में, जिससे आप किसी भी लैंग्वेज को किसी भी लैंग्वेज में सिर्फ एक सेकंड में चेंज कर सकते हैं। You dictionary app में मैजिक ट्रांसलेट में क्लिक करना है और फिर व्हाट्सएप ओपन करना है। मैसेज को सिलेक्ट करके मैग्नीफाइंग ग्लास से क्लिक करें और वो मैसेज आपकी लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, है ना ये काफी ज्यादा यूजफुल फीचर। तो जल्दी डाउनलोड कीजिए you dictionary app को, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दूसरी कंट्रोवर्सी आती है hina khan की उनके बॉयफ्रेंड रॉकी जायसवाल के साथ। जी हाँ, रॉकी जायसवाल जिनसे बेइंतहा मोहब्बत करती है hina khan. hina khan और रॉकी एक दूसरे को तब से डेट कर रहे हैं जब hina khan बहुत ही पॉपुलर होने वाली थी, काम कर रही थी और एक ऐसा मुकाम हासिल कर चुकी थी जहां पर उनका उस वक्त सबसे ज्यादा साथ अगर कोई दे रहा था तो वही रॉकी ही थे। रॉकी जायसवाल के साथ अक्सर ही वो कहीं ना कहीं घूमती फिरती हुई दिखाई दे ही जाती है। लेकिन इस बीच एक सबसे बड़ी बात ये खड़ी हो जाती है कि मुस्लिम कम्युनिटी बिल्कुल भी पसंद नहीं करती है इनके इस रिश्ते को, क्योंकि रॉकी हिंदू है तो वही दूसरी ओर मुस्लिम है hina khan, और ऐसे में इनका मिलन बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है कुछ लोगों को, जहां पर इनके खिलाफ कुछ कंप्लेंट भी की जा चुकी है, थ्रेट्स भी भेजे जा चुके हैं। लेकिन ये बातें अब पुरानी हो चुकी हैं, अब सिर्फ इनके पोस्ट पर, इनके सोशल मीडिया पर आई तस्वीरों पर ही इन्हें ट्रोल किया जाता है। अब तीसरी कंट्रोवर्सी की बात करते हैं, ये जुड़ी हुई है करण मेहरा के साथ। करण मेहरा यानी कि नैतिक, जो yeh rishta kya kehlata hai में akshara के किरदार के साथ देखे गए, यानी कि hina khan के साथ देखे गए। भाई शो में इन दोनों का कैरेक्टर पति पत्नी का था, लेकिन रियल लाइफ में ये दोनों वाकई में पति पत्नियों की तरह एक दूसरे से लड़ते रहते थे। भाई यहाँ इन दोनों का रिश्ता दोस्ती का भी नहीं रहा, को स्टार्स का भी नहीं रहा, प्रोफेशनली ये एक दूसरे से सिर्फ भिड़ते हुए ही सामने आए। नैतिक और akshara की ये जोड़ी जहां ऑन स्क्रीन पसंद की जाती थी तो वहीं ऑफ स्क्रीन बिखरती जा रही थी, जहां करण मेहरा ने शो को छोड़ने का hina khan से परेशान होकर फैसला ले लिया था और ये दुश्मनी अभी तक चलती आ रही है। ऐसे में अब चौथी कंट्रोवर्सी की अगर बात की जाए तो वो राजन शाही के साथ जुड़ी हुई है। जी हां, करता धरता है राजन शाही, yeh rishta kya kehlata hai कि जो hina khan को बहुत ही पसंद करते थे, राजन शाही ही वो शख्स थे जिनकी नजरें hina khan को एक बार देखते ही पसंद करने लगी थी। राजन शाही hina khan को स्टार बनाने वाले शख्स है, लेकिन इन दोनों के बीच हीटेड आर्ग्यूमेंट हुआ। ये आर्ग्यूमेंट चला hina khan की डिमांड्स पर जो पैसों को लेकर थी, तो वहीं वो डिमांड थी उनकी कि शो में उनके लिए कैरेक्टर को बदला जाए और वो बिल्कुल भी रास नहीं आ रहा था राजन शाही को। और ऐसे में कैरेक्टर को बदलना बिल्कुल भी उन्होंने ठीक नहीं समझा और ना ही पैसे जो डिमांड कर रही थी ज्यादा hina khan वो भी नहीं बढ़ पाए और hina khan राजन शाही के रिश्ते खत्म हुए और ये रिश्ता के साथ hina khan का रिश्ता भी हमेशा के लिए खत्म हो गया। अब आती है hina khan की पांचवी कंट्रोवर्सी जो सबसे कंट्रोवर्शियल रियलिटी शो से जुड़ी हुई है और ये शो है bigg boss, जिसके सीजन 11 में ये दिखाई दी थी। बता दें आप सभी को कि hina khan ने शो में अपना असली रंग दिखाया था। भाई hina khan को हर कोई साफ सुथरी सीधी साधी सी लड़की समझता था, लेकिन bigg boss में नजर आया कि ये काफी ज्यादा बोल्ड है अपने जवाब से भी, और ऐसे में ये बोल्ड है कुछ और भी नजरियों से, जो कि लोगों को लेकर ये कमेंट सामने रख देती है और खुलकर बोलने के साथ साथ कभी अपनी गलत बातों को भी ठीक करने की ये कोशिश करती हुई दिखाई देती है। bigg boss से एक और कंट्रोवर्सी जुड़ी हुई है, यानी कि छठी कंट्रोवर्सी। bigg boss में इन्होंने बोल दिया था ये कि भोजपुरी अदाकारा, साउथ इंडस्ट्री की अदाकारा कितनी मोटी होती है, और ऐसे में किसी को भी उनका ये स्टेटमेंट पसंद आया नहीं। तो वहीं उन्होंने यहाँ ये भी कह दिया कि संजीदा शेख यानी कि टीवी इंडस्ट्री की अदाकारा संजीदा बिल्कुल भी सुंदर नहीं है, मेकअप के बिना बहुत ही भद्दी दिखाई देती है। और इसी के साथ उन्होंने कहा है कि साक्षी तन्वर जो टीवी इंडस्ट्री में, बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक अच्छा मुकाम हासिल कर चुकी है, वो दरअसल भेंगी है। अब यहाँ hina khan के इस स्टेटमेंट पर उन्हें लगातार खूब सारी बातें सुनाई जा रही थी। hina khan ने सफाई देने की कोशिश की, लेकिन किसी ने उनकी बात नहीं सुनी। आखिरी कंट्रोवर्सी आती है अब hina khan की bigg boss से ही जुड़ी, जो शिल्पा शिंदे के साथ जुड़ी हुई है। आपने देखा कि इन दोनों की लड़ाई कितना हुआ करती थी bigg boss में। अंत तक आते आते इन दोनों की दोस्ती भी हुई। एक टास्क की वजह से दोनों ने मिलकर भी खेला और हर किसी को लग रहा था कि अब शो खत्म हो रहा है, दोस्ती आगे बढ़ेगी, लेकिन अंत फिर से आया कंपटीशन, फिर से जड़ा और ऐसे में दोनों की लड़ाई और भी ज्यादा आगे बढ़ गई। और आज का वक्त है कि दोनों एक दूसरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती हैं, दोनों एक दूसरे के बारे में गलत स्टेटमेंट भी सामने रखती है, स्पेशली शिल्पा शिंदे। वेल, ये थी hina khan की 7 बड़ी कंट्रोवर्सी जो अक्सर ही उन्हें लेकर आई है सुर्खियों में और उनके फैंस को हमेशा ही उनकी ये कंट्रोवर्सी याद जरूर रहेगी। दोस्तों, you dictionary app को डाउनलोड करना बिल्कुल ना भूले, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
वेल दोस्तों, आखिरी बार देखा गया है hina khan को सीरियल kasauti zindagi kay 2 में, लेकिन खबरें ये सामने आ रही हैं कि hina khan विक्रम भट्ट के साथ एक फिल्म करने जा रही हैं जिसकी उन्होंने शूटिंग भी शुरू कर दी, जिनके तरह तरह के लुक सामने आ रहे हैं। और अब कितने एक्साइटेड हैं उनकी इस अपकमिंग मूवी को देखने के लिए कमेंट करके जरूर बताएगा। और इसी के साथ इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाए।